डियर लर्नर्स, सो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कंप्यूटर की भाषाएँ, यानी Language of computer। ठीक है, देखो कंप्यूटर को मैंने आपको पहले भी बताया था कि कंप्यूटर जो सारी चीज़ें समझता है वो किसमें समझता है, फटाफट से बता दो। कंप्यूटर सारी बातें किसमें समझता है, एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो। यस, वेरी गुड। तो जैसा हमने आपको पहले बताया था क्या कि ज़ीरो और वन यानी कि बाइनरी डिजिट्स, इन्हें आप लोग क्या बोलते थे, बाइनरी डिजिट्स में समझता है। देखिए एक ना मेरी आप लोगों से एक राय है, वो ये कि हम लोग कंप्यूटर का near about one unit complete करने वाले हैं आज से। ठीक है, तो हम ये चाहते हैं कि हम आप लोगों को एसएसटी का थोड़ा पोर्शन पढ़ा दें, क्योंकि एसएसटी का जो सिलेबस है ना वो बहुत वाइड है, उसको करवाने में कम से कम एक महीना लगने वाला है ना। तो अगर आप लोग चाहते हो कि आपके एसएसटी की भी क्लासेस शुरू हो जाए तो कंप्यूटर की क्लासेस थोड़े दिन ब्रेक कर दें, क्योंकि इसका एक यूनिट लगभग हो गया है। तो इसके लिए आप ना कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा मेरे को कि मैम एसएसटी शुरू कर दो, अगर आपको एसएसटी पढ़नी है तो फिर हिस्ट्री से शुरू करते हैं बेहतरीन तरीके से एकदम, है ना। अगर ऐसा कुछ मन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी आइए समझते हैं आज की अपनी क्लास। आज क्या कर बताया मैंने आपको, Language of computer में हम लोग क्या पढ़ेंगे। दो तरीके की होती हैं आपकी, एक हाई लैंग्वेज लेवल लैंग्वेज होती है, एक आपकी लो लेवल लैंग्वेज होती है। तो क्या मैम हमको सीखना पड़ेगा लैंग्वेज? नहीं, आपको लैंग्वेज नहीं सीखना पड़ेगा। आपके सिलेबस में है सिर्फ जानना कि लैंग्वेज क्या होती है और उसके बाद में कौन सी लैंग्वेज हाई लेवल लैंग्वेज के अंतर्गत आती है और कौन सी लैंग्वेज लो लेवल लैंग्वेज के अंतर्गत आती है। समझ गए बात मेरी आप? It's okay, let's start. कि कंप्यूटर एक मशीन है, सबको पता है कि भाई कंप्यूटर क्या है, एक मशीन है। इसलिए वह हमारी सामान्य बोलचाल की भाषाओं में लिखे गए प्रोग्रामों को समझ नहीं सकती है। ये हमारे लोगों की बात है, जैसे हम बोल रहे हैं या आप बोल रहे हैं या आप सुन रहे हैं, आप जो टाइप करके कंप्यूटर को इनपुट दे रहे हैं तो कंप्यूटर वैसा नहीं समझ पाता है हम लोगों की बातें। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर क्या है, एक मशीन है, है ना। अतः इसके लिए प्रोग्राम विशेष तरह की भाषाओं में लिखे जाते हैं। इन भाषाओं को प्रोग्रामिंग भाषाएं या प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस कहते हैं। तो जिस कहते नहीं, खग की भाषा खग ही जाने, ये कहावत सुनी होगी ना क्या कि खग की भाषा खग ही जाने, अर्थात जो इसकी भाषा होती है कंप्यूटर के की, अर्थात जो जिसमें आपकी बातों को कंप्यूटर सीखता है वो उसकी अलग भाषा होती है। तो उस भाषा को आप क्या कहते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हैं। आ गई बात समझ? एक बार अगर बात समझ में आ गई है तो फटाफट से सेशन को लाइक कर दो जितने लोग क्लास में। प्रोग्रामिंग भाषाओं के प्रकार क्या होते हैं, देखो टाइप्स ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। एक होती है आपकी निम्न स्तरीय लैंग्वेज यानी कि लो लेवल लैंग्वेज, एक होती है आपकी उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा यानी हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। ठीक है, अब निम्न स्तरीय भाषा के अंतर्गत कौन कौन सी आती है, तो आपकी आती है मशीनी भाषा यानी मशीन लैंग्वेज, और फिर आती है आपकी असेंबली भाषा यानी असेंबली लैंग्वेज। सेम इसी तरीके से जो आपका उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है उसके अंतर्गत आती है एक विधि अभिमुखी भाषा है और समस्या अभिमुखी भाषा है। अब आप लोगों को क्या पढ़ना है, मशीन लैंग्वेज पढ़ना है, असेंबली लैंग्वेज पढ़ना है, विधि अभिमुखी भाषा पढ़ना होगा और समस्या अभिमुखी भाषा पढ़ना होगा इस चैप्टर के अंदर। ठीक, बात समझ में आ गई कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होता है कि मैम चूँकि कंप्यूटर एक मशीन है तो वो हमारे बोली हुई बातें या हमारे दिए गए इनपुट को नहीं समझ पाता है, तो वो जि वो हमारे द्वारा यानी यूज़र के द्वारा दिए हुए इनपुट को जिस भाषा में समझता है उसको हम क्या कहते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हैं। आगे बात समझ में इतनी? तो देखो एक बात और बता दें आपको कि बुक से पढ़ने का अलग ही मज़ा होता है चीज़ों को। क्यों? क्योंकि इसमें आप सब कुछ पढ़ते हैं, एग्जामिनर आपसे कहीं से भी कुछ भी पूछ दे आप सब कुछ बता सकते हैं। लेकिन यदि आप नोट्स से पढ़ रहे हो तो नोट्स से सिर्फ बहुत सिलेक्टेड चीज़ें आप पढ़ते हो ना, नोट्स में आप वो पढ़ पाते हो, उन चीज़ों को पढ़ते हो जो चीज़ें, हाँ, जैसे आप अपने नोट्स जब बना रहे होगे या बनाए होंगे आपने, तो आप सिलेक्टेड चीज़ें लिखते हो ना कि जो इम्पोर्टेंट लग रहा हो आपको अपने दृष्टिकोण से, या आपको पूरी दस बातों में सिर्फ आपने तीन बातें लिख ली, चार बातें लिख ली, तो जब थोड़ा पढ़ोगे तो फिर थोड़ा ही तो आएगा ना। इसलिए पढ़ो पूरा और नोट्स बनाओ अपने आप या लिखो कम। आई बात समझ में? अब यहाँ पर आप भले कम लिख लो लेकिन एग्जाम में आपको पूरा लिखना होगा। और एक बात और समझो बात को, जैसे हमने बता दिया आपसे कि प्रोग्रामिंग भाषा वो भाषा होती है जो कंप्यूटर समझता है हम लोगों की बात को, तो आप ये वहाँ पे नहीं लिख पाओगे। वहाँ पर आपको इसी बात को पता है कैसे लिखना होगा, बोलो कैसे, फिर बताते हैं। वहाँ पे आपको लिखना होगा कि यूज़र द्वारा दिए गए इनपुट को कंप्यूटर अपनी भाषा में नहीं समझ पाता है। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर क्या है, एक तरीके की मशीन है, है ना। सो इसको ये हम लोगों के अर्थात यूज़र द्वारा दिए गए इनपुट को समझने के लिए एक विशेष भाषा की आवश्यकता होती है और इसी विशेष भाषा को प्रोग्रामिंग भाषा कहते हैं। आपको इस तरीके से शब्दावली का प्रयोग करना होगा, ठीक है। तो ऐसी शब्दावली के लिए आपको बुक पढ़ाना बहुत ज़रूरी है, ठीक। तो आइए समझते हैं अब कि लो लेवल लैंग्वेजेस क्या होती हैं, यानी निम्न स्तरीय भाषाएं क्या होती हैं। ये भाषाएं कंप्यूटर की आंतरिक प्रणाली, आंतरिक कार्य प्रणाली के अनुसार बनाई जाती हैं। इस भाषा में लिखे गए प्रोग्राम एक कंप्यूटर पर चल सकते हैं पर दूसरे कंप्यूटर पर नहीं। ऐसी भाषाओं में लिखे गए प्रोग्राम के पालन करने की गति अधिक होती है क्योंकि कंप्यूटर उसके निर्देशों का सीधे ही पालन कर सकता है। निम्न स्तरीय भाषाओं के उदाहरण हैं आपके कौन कौन से, तो मशीनी लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज। कहने का मतलब ये है कि ये सिर्फ एक सिस्टम पे चलता है, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि जो आपने भाषा इस प्रोग्राम में यूज़ की है बनाने में वही सेम चीज़ आप जो है उसी तरीके की दस और बना दो, नहीं, ये और वो काम इस पर और ज़्यादा कर पाए, ऐसा नहीं होता है। इसमें देखो इन्होंने साफ साफ मेंशन कर दिया है क्या कि ये भाषाएं कंप्यूटर की आंतरिक कार्य प्रणाली के अनुसार बनाई जाती हैं। जैसे कोई भी डेटा उठा के इधर से उधर भेजा गया या कोई प्रोग्राम तैयार किया जा रहा है, तो जो ये सब उसकी इंटरनल कार्य होते हैं ना सिस्टम के, उसके अनुसार बनाया जाता है इसको। इस भाषा में लिखे गए प्रोग्राम एक कंप्यूटर पर चल सकते हैं, दूसरे पर नहीं। और जो एक कंप्यूटर पर प्रोग्राम बना दिया गया है वो दूसरे पर नहीं चलेगा, वो सिर्फ उसी पर चलेगा। अर्थात समझ में आ गई बात? ऐसे समझो जैसे एक बार आपने एक एक बर्तन में कोई चीज़ रख दी, अब आप सोचो लाओ इसको हम पलट के इस बर्तन में रख दें, गिलास में, इसको उठा के हम कटोरी में कर दें, हाँ ये आप बार बार इसमें नहीं कर सकते। अगर एक बार आपने इसमें रख दी कोई चीज़ तो अब वो सेट हो गई है, अब वो आप यहाँ से किसी और बर्तन में नहीं कर सकते। तो वैसे ही कंप्यूटर लैंग्वेज अगर आपकी किसी एक लैंग्वेज में, ये किसी एक कंप्यूटर पर अगर आपने एक प्रोग्राम इसको डिज़ाइन कर दिया है तो फिर आप उसको उठा करके दूसरे कंप्यूटर में नहीं रख सकते। और दूसरी बात है वो सिर्फ उसी कंप्यूटर पर चलेगी। आगे बात समझ। तो लो लेवल लैंग्वेज के एग्जाम्पल्स आपने देखे कौन कौन से, एक मशीनी लैंग्वेज और एक असेंबली लैंग्वेज। आप समझो जरा मशीन लैंग्वेज क्या होता है। प्रत्येक कंप्यूटर की अपनी अलग मशीन लैंग्वेज होती है, समझो बात को, हर एक कंप्यूटर की अपनी अलग मशीन लैंग्वेज होती है, सेम नहीं होती है। नेक्स्ट पॉइंट, मशीनी भाषाओं का प्रयोग केवल प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर के लिए किया जाता था, क्योंकि इन भाषाओं में प्रोग्राम लिखना एक कठिन कार्य था जिसमें प्रत्येक निर्देश जीरो से वन की श्रृंखला के रूप में होता था। ठीक है, ये किसके लिए थी? तो first generation of the computer के लिए। केवल बाइनरी अंकों से बनी प्रोग्रामिंग भाषाओं को मशीनी भाषा कहा जाता है। आप समझो, अगर आपसे कोई पूछता है कि मशीनी भाषा जो मशीन लैंग्वेज है वो किससे मिल करके बनी होती है, तो आपको बताना होगा कि जो मशीन लैंग्वेज होती है या प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में जो मशीन लैंग्वेज होती है उसको सिर्फ और सिर्फ zero one zero one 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 zero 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 अर्थात सिर्फ उसको बाइनरी में ही बनाया जाता है। ठीक, उसमें जो है वो प्रोग्राम किसमें होता है पूरा का पूरा, तो बाइनरी में। आप सोचो जो आदमी कोडिंग करता होगा वो सिर्फ zero one zero zero one में कोडिंग करता होगा। अगली बात समझ, तो सोचो कितना टफ हो जाता होगा, है ना। अब देखो, लेकिन इन सब के भी ट्रिक्स होती हैं, टिप्स होती हैं, लिखने का प्रोग्राम लिखने का तरीका होता है, है ना, तो वो सब तो अपनी जगह पे होती है। फिर देखो, इस भाषा में लिखे गए प्रोग्राम में त्रुटियों का पता लगाना और उन्हें ठीक करना लगभग असंभव होता है। देखो आ गई बात समझ में कि कोई भी अगर एक मिस्टेक जीरो और वन की हो जाए तो आप इसका पता नहीं लगा सकते हो, ये मानो लोहे के चने चबाने के बराबर हो जाता है, है ना, और लगभग असंभव होता है, यानी इम्पॉसिबल होता है। दूसरा प्रोग्राम आप फिर से तैयार करो अगर आपने कोई गलती कर दी है तो। आगे बात समझ। अब ज़रा देखो असेंबली लैंग्वेजेस क्या होती हैं। असेंबली अभी आपने क्या पढ़ लिया मेरे साथ, बोलो। लो लेवल लैंग्वेज समझा, लो लेवल लैंग्वेज के एग्जाम्पल में आपने मशीन लैंग्वेज, मशीन लैंग्वेज के अंतर्गत आपने फिर क्या पढ़ा, बोलो, असेंबली लैंग्वेज। अब असेंबली लैंग्वेजेस क्या होती है, देखो एक बात और बताते हैं, लाइव चैट को बंद करके जो बच्चे हमारी बात को ध्यानपूर्वक सुनते हैं, यहाँ पे क्रॉस का निशान आ रहा होगा, बंद कर दो इसको। जो बच्चे हमारी बात ध्यानपूर्वक सुनते हैं उनको एक ही बार में पूरी बात समझ में आ जाती है। अब ज़रा एक बार फटाफट से बता दो, जो बच्चे लाइव चैट बंद करके देखते हैं उनको पूरी बात समझ में आती है कि नहीं आती मेरी? फटाफट से लिखो कमेंट सेक्शन में यस मैम यस मैम, और फिर से लाइव चैट बंद कर दो यस मैम लिख के, है ना। फिर समझाते हैं आपको हम असेंबली लैंग्वेज। एक बार जिन बच्चों ने सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक कर दो, और इसकी पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल तो जुड़ जाओ, M N I S H S A C A D A M I है ना। तो देखो असेंबली भाषाओं में प्रोग्राम लिखना, उनमें त्रुटियों का पता लगाना एवं उन्हें ठीक करना सरल होता है। किससे सरल होता है? अपेक्षाकृत मशीन लैंग्वेज से। मतलब यहाँ पे आप अगर कोई प्रोग्राम लिख रहे हो, अगर उसमें मिस्टेक हो गई तो आप उसे सिंपली फाइंड आउट कर सकते हो। ये पूरी तरह मशीन भाषाओं पर आधारित होता है, लेकिन इसमें जीरो से वन की श्रृंखलाओं के स्थान पर अंग्रेजी के कुछ अक्षरों को, कुछ गिने चुने शब्दों को कोड के रूप में प्रयोग किया जाता है। मतलब इसमें जीरो वन का तो यूज़ किया ही जाता है, और साथ में कुछ जो आपके अल्फ़ाबेट्स होते हैं, जैसे एट द रेट हो गया, ऐसे कॉपीराइट वाले कुछ सिंबल्स होते हैं, इसी तरीके से कुछ सिंबल्स का यूज़ किया जाता है और कुछ इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स का यूज़ किया जाता है। फिर देखो असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम का अनुवाद असेंबलर की मदद से कंप्यूटर की मशीन भाषा में करा लिया जाता है। मतलब जैसे आपने प्रोग्राम कर बना लिया, ठीक है, उसके बाद में क्या किया आपने, इसको असेंबलर के थ्रू कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, अपने प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में असेंबलर के थ्रू कन्वर्ट कर दिया, ठीक। उसके बाद में फिर समझो असेंबली भाषाओं में प्रोग्राम लिखना अधिक सुविधाजनक होता है, फिर भी इसमें निम्नलिखित कमियां अनुभव की जाती हैं। इन प्रोग्राम को समझना कठिन होता है, इसलिए इनमें गलतियों की खोजना भी कठिन होता है। इन भाषाओं में लिखे गए प्रोग्राम बहुत लंबे होते हैं तथा इन्हें लिखने में अधिक समय लगता है। असेंबली भाषाएं भी पूर्णतः कंप्यूटर पर आधारित होती हैं, इसलिए एक प्रकार के कंप्यूटर के लिए लिखा गया प्रोग्राम दूसरे प्रकार के कंप्यूटर पर नहीं चलाया जा सकता है। अब बताओ, अब देखो नेक्स्ट आता है आपका असेंबली लैंग्वेज क्या होता है, बहुत ध्यान से समझना। असेंबली भाषाओं का प्रोग्राम, असेंबली भाषाओं में प्रोग्राम लिखना, उनमें त्रुटियों का पता लगाना एवं उन्हें ठीक करना सरल होता है, है ना। ये पूरी तरह मशीनी भाषाओं पर आधारित होती है, ये तो हमने आपको पूरा अभी समझा दिया है, ठीक है। अब बात समझना है आपको क्या उच्च स्तरीय भाषा यानी हाई लेवल लैंग्वेज। ये प्रोग्रामिंग भाषाएं कंप्यूटर की आंतरिक कार्यप्रणाली पर आधारित नहीं होती हैं। लो लेवल लैंग्वेज आपकी कंप्यूटर की आंतरिक कार्यप्रणाली पर आधारित थी, याद रखिएगा, लेकिन हाई लेवल लैंग्वेज कंप्यूटर की आंतरिक कार्यप्रणाली पर आधारित नहीं होती हैं, ठीक है। इन भाषाओं में प्रोग्राम लिखना, उनमें गलतियों का पता लगाना एवं उनको ठीक करना निम्न स्तरीय भाषाओं की तुलना में बहुत आसान होता है। आगे बात समझ, यानी लो लेवल लैंग्वेज को पढ़ना, को सीखना, है ना, उसमें प्रोग्राम को डिज़ाइन करना, it's very difficult in comparison to high level language, okay. इन भाषाओं में अंग्रेजी के कुछ चुने हुए शब्दों तथा सामान्य गणित में प्रयोग किए जाने वाले चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, इसी वजह से ये सिंपल हो जाती है। भाई जब इंग्लिश के वर्ड्स का आप यूज़ कर पा रहे हो, उसमें कुछ मैथमेटिकल चीज़ों का उपयोग कर पा रहे हो, तो सीधी सी बात है ये उस सिर्फ आप अगर आपको प्रोग्राम लिखना था लो लेवल लैंग्वेज में तो आप सिर्फ two zero zero sorry zero zero one one zero one में यानी बाइनरी डिजिट्स में लिख पा रहे थे, तो वो तो टफ हो गई। और जो हाई लेवल लैंग्वेज में आप लिख रहे हो तो उसमें कुछ शब्दों का प्रयोग कर पा रहे हो, कुछ मैथमेटिकल चीज़ों का यूज़ कर पा रहे हो, तो सिंपल सी बात है, in comparison to that this is easy, है ना। अब देखो कंपाइलर द्वारा प्रोग्राम का ट्रांसलेशन मशीनी भाषा में कर दिया जाता है, कंपाइलर के द्वारा, यानी कि कंपाइलर का मतलब होता है देखो कंपाइलर के मतलब होता है हाई लेवल लैंग्वेज को, है ना, लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसफॉर्म कर देते हैं ये लोग, है ना। और उसके बाद में फिर देखो बात को समझो, उच्च स्तरीय प्रोग्राम भाषा में लिखे गए प्रोग्राम का कंप्यूटर को मशीनी भाषा में, सॉरी देखो अभी मैंने आपको जो बताया ना उसमें थोड़ा सा करेक्ट कर लो क्या, कि किसी भी प्रोग्राम को, किसी भी प्रोग्राम को हाई लेवल लैंग्वेज से मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को क्या कहते हैं, कंपाइलेशन कहते हैं। और ये करता कौन है, तो कंपाइलर करता है। अब कंपाइलर क्या होता है, इंटरप्रेटर क्या होता है, देखो दोनों का काम सेम है क्या, कि हाई लेवल लैंग्वेज को, याद रखना ये बात, मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना क्या कहलाता है, इंटरप्रिटेशन और कंपाइलेशन। अगर ये पेज पूरा पूरा कंप्लीट एक बार में अगर आपको इसको कंपाइल करवाना है तो कंपाइलर का यूज़ होगा। आप चाहते हैं कि आपके प्रोग्राम को लाइन बाय लाइन चेक किया जाए और जहाँ पर गलती हो वहीं से इसको स्टॉप कर दिया जाए, तो जो लाइन बाय लाइन चेक करने का प्रोसेस होता है ये होता है इंटरप्रेटर का। मतलब अगर आप चाहते हो कि आपका जो प्रोग्राम है हाई लेवल लैंग्वेज का वो मशीन लैंग्वेज में चेंज हो लेकिन लाइन बाय लाइन चेक हो, तो आप इंटरप्रेटर का यूज़ करोगे। अगर आप चाहते हो नहीं एक ही बार में पूरा चेक हो जाए, है ना, पूरा प्रोग्राम एक ही बार में, तो आप कंपाइलर का यूज़ करते हो। आगे बात समझे, बहुत असाधारण भाषा में समझाने, ये सब टॉपिक सच में डिफिकल्ट माने गए। उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा को दो भागों में बांटा जाता है, पहला समस्या अभिमुखी भाषा है और दूसरा विधि अभिमुखी भाषा है। अब समझो, देखो समस्या अभिमुखी भाषा यानी प्रॉब्लम ओरिएंटेड लैंग्वेजेस, ऐसी प्रोग्रामिंग भाषाओं को चौथी पीढ़ी की प्रोग्रामिंग भाषाएं कहा जाता है। ये ऐसी उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषाएं हैं जिनमें किसी को कार्य को करने की पूरी विधि बताने बजाय यह बताया जाता है कि हम क्या परिणाम चाहिए। देखो प्रॉब्लम ओरिएंटेड लैंग्वेजेस ये कब यूज़ की गई, तो सबसे पहले आपको याद रखना है फोर्थ जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। और इसमें क्या होता है, हमको पहले ही आउटपुट बता दिया जाता है कि बेटा आपको एक प्रोग्राम डिज़ाइन करना है जिसमें कुछ ऐसा आउटपुट मिलना चाहिए। बस आपको पता चल गया कि आपका क्या है, ये क्या है, ये आउटपुट है, तो आप इस तरीके से काम करेंगे कि आपको ऐसा आउटपुट मिले, है ना। तो ये होता है कब, जब आप प्रो प्रॉब्लम ओरिएंटेड लैंग्वेजेस की बात करते हैं तब। जैसे आपको पहले ही बता दिया जाए कि एक काम करो, क्या आपसे बताया जाए कि चलो सांभर बना लो, तो जब आपको अल्टीमेटली गोल पता चल गया कि सांभर बनाना है तो आप अपने आप से सारी सब्जी व्यवस्था सांभर मसाला का क्या कर लोगे, इकट्ठा कर लोगे, तैयारी कर लोगे तो बन जाएगा। बस वैसे ही सेम चीज़ होती है, आपको अपना गोल बता दिया जाता है इसमें, किसमें, प्रॉब्लम ओरिएंटेड लैंग्वेजेस में। आई बात समझ में? इसी के साथ में देखो विधि अभिमुखी भाषाएं क्या होती हैं, प्रोसीजर ओरिएंटेड लैंग्वेजेस क्या होती है। ऐसे प्रोग्राम प्रायः किसी एल्गोरिदम पर आधारित होते हैं। ये ऐसी उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषाएं हैं जिनमें किसी कार्य को करने की पूरी विधि यानी प्रोसीजर लिखी जाती है, एक एक बात, एक एक बात, एक एक बात लिखी जाती है, है ना। इसके अंतर्गत आपकी कौन सी भाषाएं आ जाएंगी, बेसिक, फॉर्ट्रेन, पास्कल और सी।
और उसके बाद में फॉक्स प्रो जैसी भाषाएँ आ जाएँगी। सी तो मैंने भी पढ़ी है, सी सच में टफ होती है, सी लैंग्वेज एक्चुअल में मैंने सीखी है। हम्म, अब देखो इंपॉर्टेंट हाई लेवल लैंग्वेजेस आपकी जो होती हैं उनमें कुछ बारे में सीख लो। बेसिक होती है सबसे पहले, तो बेसिक का फुल फॉर्म याद कर लो क्या, beginners all purpose symbolic instruction code. यह भाषा छोटे छोटे बड़े हर प्रकार के कंप्यूटर में उपयोग की जा सकती है। इसका विकास कब हुआ था? तो सन उन्नीस सौ चौंसठ में डार्टमाउथ कॉलेज के अमेरिका के थॉमस वुड्स और डॉक्टर जॉन कैमनी के द्वारा किया गया था। बेसिक में लिखे गए प्रोग्राम का मशीन भाषा में अनुवाद प्रायः इंटरप्रेटर के द्वारा किया जाता था। जो आप समझो बात को, यहाँ पे इन्होंने प्रोग्राम को मशीन भाषा में कन्वर्ट करने के लिए किसका यूज़ किया है? इंटरप्रेटर का। अब इंटरप्रेटर अभी हमने बताया है, इंटरप्रेटर का कन्वर्जन कैसा होता है? लाइन बाय लाइन होता है कि कंप्लीट होता है? बोलो फटाफट से करो कमेंट, लाइन बाय लाइन होता है कि कंप्लीटली होता है? अब उसके बाद में देखो प्रमुख संस्करण कौन कौन से हैं, जी डब्ल्यू बेसिक, क्यू बेसिक और बेसिक। अरे जैसे समझो, जैसे एंड्रॉयड वर्जन होते हैं ना, पी आया, लॉलीपॉप आया, फिर उसके बाद में ऐसे करके पाई आया, है ना, फिर उबंटू, ऐसे करके इसमें भी बेसिक के भी बहुत सारे वर्जन हैं, ये आप ऐसे समझो, ठीक है। अब दूसरी क्या है, लोगो। इसका पूरा नाम होता है लॉजिक ओरिएंटेड ग्राफिक ओरिएंटेड। इसके द्वारा स्क्रीन पर सरल रेखाओं द्वारा क्या कर सकते हैं, चित्र बनाए जा सकते हैं। यह प्रोग्रामिंग भाषा बच्चों के लिए विकसित की गई थी, यह भाषा अति सरल है। उसके बाद में आता है आपका कोबोल। कोबोल का फुल फॉर्म क्या होता है आपका, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। इसे सन 1960 में कोडेसिल समूह द्वारा विकसित किया गया। इसमें बहुत बड़ी मात्रा में इनपुट आउटपुट क्रियाएं एक कम समय में की जा सकती हैं, परंतु जटिल गणनाएं करना कठिन होता है। किसमें जटिल गणनाएं करना कठिन होता है? तो आपके कोबोल में। इसमें मुख्यतः व्यापारिक कार्यों को यानी कॉमर्शियल एप्लीकेशन हेतु प्रोग्राम लिखे जाते हैं। प्रमुख संस्करण इसके कौन कौन से थे? जैसे आपने वहाँ पे क्यू बेसिक, एच बेसिक पढ़ा, वैसे इसके ए एन आंची, COBOL, COBOL seven four, COBOL eight four, ये क्या थे, इसके वर्जन्स थे। सेम इसी तरह से अब आपको क्या पढ़ना है, फोर्ट्रेन यानी फार्मूला ट्रांसलेटर, ठीक है। यह सबसे पुरानी उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है। अगर आपसे कोई पूछे which is the oldest high level language, तो आप क्या रिप्लाई करोगे कि Fortran is the oldest high level language. फिर देखो इस भाषा का विकास उन्नीस सौ सत्तावन में I B M, I B M का फुल फॉर्म फटाफट से बता दो जरा कमेंट सेक्शन में, अमेरिका के जॉन बैकस के द्वारा किया गया था, ठीक। यह भाषा, या क्या हुआ था कि यह वैज्ञानिक तथा इंजीनियर के लिए अत्यंत उपयोगी भाषा है और क्योंकि इसमें जटिल गणितीय क्रियाएं भी की जा सकती हैं। इसके जो प्रमुख संस्करण थे वो कौन से थे, फोर्ट्रेन फोर और फोर्ट्रेन सेवेंटी सेवन। आ गई बात समझ में। तो आज आप लोगों ने हमारे साथ क्या पढ़ लिया कि हाई लेवल लैंग्वेज क्या होता है, लो लेवल लैंग्वेज क्या होता है, हाई लेवल लैंग्वेज के अंतर्गत की जो भाषाएं आती हैं उनके बारे में पढ़ लिया, लो लेवल लैंग्वेज के अंतर्गत जो भाषाएं आती हैं उनके बारे में पढ़ लिया, है ना। इतनी चीज़ें पढ़ ली हैं। चलो ठीक है, अब आपको कुछ वर्क दे देते हैं। क्या वर्क दे रहे हैं हम आपको?
एक पेज में आप लोग लिखना है कि हाई लेवल लैंग्वेज क्या होती है, एक पेज में आपको लिखना है कि लो लेवल लैंग्वेज क्या होती है। हाई लेवल लैंग्वेज के कोई दो एग्जाम्पल, चलो कोई एक एग्जाम्पल लिख लेना, और एक एग्जाम्पल लिखने के बाद में उसको पूरा डिस्क्राइब करना है, और इसमें भी ऐसा ही करना है आपको, एक कोई लो लेवल लैंग्वेज लिख के उसको भी डिस्क्राइब करना है, ठीक है। जैसे हाई लेवल, जैसे आपने फॉरट्रन एग्जाम्पल ले लिया तो फॉरट्रन के जो भी पॉइंट्स हैं आपको वो लिखने होंगे, ठीक है। इतना सा वर्क भी करना है आपको। क्या समझाया मैंने, हाई लेवल लैंग्वेज पहले आपको लिखना होगा, फिर आपको लो लेवल लैंग्वेज लिखना होगा, और उसके बाद में इनका एक एक एग्जाम्पल डिस्क्राइब करके आपको लिखना है, ठीक है। अब उसके बाद में आपका देखो कितना कोर्स बचा है, कंप्यूटर वायरस पढ़ना है आपको, और उसके बाद में आपको रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा इंफॉर्मेशन यानी डेटा सूचना का प्रस्तुतिकरण कैसे किया जाता है, फिर डेटा एंड नंबर कॉन्सेप्ट पढ़ाएंगे हम आपको, और उसके बाद में हमने कंपैरिजन, ओ ओ ओ इसमें तो फोटो लगी है भाई मेरी, इस पीडीएफ में तो फोटो लगी है, क्या दिखा दीजिए आज, बताओ क्या फोटो देखनी है आपको, बोलो। लिखोगे तो यस मैम हमें पता है, लेकिन दिखा नहीं सकते है ना, पता नहीं पहले की पीडीएफ बनी रखी है तो उसमें <coughs> फोटो भी इनबिल्ट है। चलो समझ गए आप, होमवर्क में क्या करना था आपको, आ गई बात समझ में, ठीक है। और उसके बाद में अब आपका काम क्या है कि सेशन को लाइक कर लो, पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, सो यहीं से करते हैं सेशन को एंड। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in next class.